राइपूर उपकंड चेतर के उपतेसील सेंद्रा ग्राम से होकर ब्यावर के तरफ जाने वाली मुक्य साड़क जोकी करी पांच महापूर भारिस के मौसम में इस साड़क का कटा होने से साड़क आदी से ज़्यादा सतिकस हो चकी और साड़क के समीब करी पांच से गेरा खड़ा इसकदर पढ़ चुका है कि ये गेरा खड़ा कोई भी बड़े हास्ते का कारण बज़ सकता है लेकिन संबंदी दिभाग के जिम्मेदारों की लापरवाई का भी ये जीता जागता उधरन तस्वीरों के मादियम से देखने को मिल रहा है कि सड़क किस कदर सत पड़ी पड़ी है और किस कितना गहरा ये खड़ा तस्वीरों के मादियम से भी आप देख सकते हैं लेकिन आखिर संबंदी दिभाग के अधिगारों के अंदे की ये कोई भी बड़े हास्ते का रोप ले सकता है नियुजनेर राष्टान के माध्यम से आप देख सकते हैं कि सेंद्रा ग्राम के मुख्य ग्राम को ये जोडने वाली सडक ब्यावर की तरब ये सडक जाती है इस सडक से होकर ग्रामिनों का वानचालकों का भी आनजाना रहता है अब तो बारिस का मौसम भी खत्म हो चुका है लेकिन उसके बावजूत भी समझे दिभाके अधिकारियों की नियंद क्यों नहीं खुल रही ये भी एक प्रसन जनता के जहन में बार बार खड़ा हो रहा है सिर्फ पुलिस के बरीटेग जरूर इस खड़े के पास में जो सड़क में पढ़े है खड़े यहां पर किसी भी हास्य को दावत ना दे उसके लिए जरूर लगाय गए हैं लेकिन आकिर कब तब पुलिस के बरीटेग यहां पर इसकदर पढ़े रहेंगे तो फिर सम्मंदी दिफाग के जिम्मेदारा का इस तरफ ध्यान नहीं जाना भी उनकी लापरवाई का जीता जागता उधारन ये सड़क पेस कर रही है बर्ट से बलीज गुलाने हैं शेम सैनी की रिपूर्ट नियूजने रास्तान कर दो कर दो कर रही है